और बताओ कैसे हो? तो माइनक्राफ्ट ने कर दिया है भाई बड़ा धमाका। Yes archaeology is coming to the Minecraft. बिल्कुल सही सुन रहे हो भाई, <laughs> आर्कियोलॉजी आने वाला है माइनक्राफ्ट के अंदर। तो कल भाई माइनक्राफ्ट ने ऑफिशियली अपना ट्विटर पे अनाउंस कर दिया है कि आर्कियोलॉजी आ रहा है भैया। देख लो तुम लोग अभी आराम से बैठो भाई, चिल विल मार के मोबाइल को एक जगह पे सेट कर दो। आज मैं बताने वाला हूँ इस आर्कियोलॉजी वाला अपडेट में क्या क्या नया फीचर आने वाला है, पूरा डिटेल में बात करते चलो भाई। तो चलो भाई आर्टिकल को बहुत अच्छे से पढ़ते और देखते क्या क्या नया फीचर आने वाला है। तो ये जो नया आर्कियोलॉजी वाला फीचर है ना, इसको अगर अपने को एक्सपीरियंस करना है तो हमें जाना पड़ेगा डेजर्ट में, क्योंकि हमें चाहिए होगा सैंड। नहीं नहीं रुको रुको रुको, सैंड तो बीचेस में भी मिलता है, नहीं उधर जाने से काम नहीं होगा, अपने को जाना पड़ेगा डेजर्ट वाले इलाके में। और अगर हम लोग डेजर्ट टेम्पल के आजू बाजू खुदाई चालू करेंगे तो अपने को मिलेगा बिल्कुल ब्रांड न्यू ब्लॉक, जो कि है सस्पिशियस सैंड। अभी इस इमेज को अगर हम लोग जूम करके देखेंगे ना तो ये वाला जो सैंड है ना, इसका टेक्सचर थोड़ा सा अलग है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि यही है भाई सस्पिशियस सैंड। अभी जितना देख के पता लग रहा है भाई, ये वाला जो सैंड होने वाला है ना, ये मिलेगा अपने को डेजर्ट वाला जो स्ट्रक्चर होता है उसके आजू बाजू, मतलब डेजर्ट टेम्पल हो गया या फिर डेजर्ट विलेज। और ऐसा लग रहा है भाई डेजर्ट वाला जो कुआं होता है ना, उसके आजू बाजू भी मिल जाएगा। तो अभी सस्पिशियस सैंड तो मिल चुका है, अभी इसका करना क्या है, तो अभी नया टूल एक ऐड होने वाला है जो है ब्रशेस। देखो ये ब्रश जो है ये बहुत पहले ऐड होने वाला था, मतलब माइनक्राफ्ट 2020 का जो लाइव था उसमें भाई बताया गया था कि ब्रशेस ऐड होने वाला है, लेकिन हुआ नहीं था तभी, तो अभी आने वाला है ये। और इस ब्रश से करना क्या है भाई, तो इससे लगाना है भाई झाड़ू। <laughs> बिल्कुल जैसा कि इस वीडियो में तुम लोग देख पा रहे हो भाई, ग्रेवल के ऊपर झाड़ू लगाते हुए <laughs> भाई रैंडम चीजें मिल रहा है। तो ऐसा ही कुछ भाई सस्पिशियस सैंड के ऊपर अपने को करना पड़ेगा, झाड़ू पोछा लगाना पड़ेगा थोड़ा सा, और अपने को मिलेगा भाई रैंडम आइटम्स, कुछ भी मिल सकता है, लेकिन एक बहुत ही बेहतरीन चीज मिलेगा जो कि अपना नया आइटम है, वो है भाई पोटरी शर्ट्स। बिल्कुल अगर हम लोग गौर से देखेंगे तो भाई इस शर्ट के ऊपर अलग-अलग टाइप का डिजाइन बना हुआ है। तो ये वाला शर्ट अपने को चार ढूंढना है और बस हम लोग बना पाएंगे ये वाला पॉट भाई। ओके, अगर तुम गौर से देखोगे ना तो तुम्हें दिखेगा भाई एक एक पॉट के ऊपर अलग-अलग टाइप का पैटर्न बना हुआ है। जैसे कि पहले वाले में है भाई एक इंसान, और दूसरे वाले में है भाई बो एंड एरो, थर्ड वाले में है स्केलेटन, और आखिरी वाले में है डायमंड। देखो जितना बताया गया है कि ये पॉट वगैरह असल में क्या होगा, डेकोरेशन के काम में आने वाला है, और ये जो पैटर्न बना हुआ ना, इसके मदद से हम लोग कुछ स्टोरी वगैरह बता पाएंगे, मतलब ऐसे इमेजिनरी भाई स्टोरी वगैरह बना सकते हैं अपने लिए। जैसे कि इधर जो है ऐसा लग रहा है कि कोई बंदा है जो तीर से भाई एक स्केलेटन मारता है और फिर उसको डायमंड मिलता है भाई। तो ऐसे ही भाई अपना अपना स्टोरी हम लोग बना सकते हैं और कुछ अलग तरीके का भाई स्ट्रक्चर भी देखने को मिल सकता है, मेरे को ऐसा लगता है। ये अलग अलग टाइप के पॉट हम लोग बना सकते हैं, मतलब जिसके ऊपर अलग अलग डिजाइन होगा। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को लाइक भी कर देना। मैं ऐसे ही माइनक्राफ्ट के इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ भाई। देखो ये अलग अलग डिजाइन के पॉट्स हम लोग बना के डेकोरेशन वगैरह कर सकते हैं, मतलब थोड़ा सा क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं हम लोग। देखो ये झाड़ू लगाने से और क्या क्या आइटम मिलेगा ये तो बताया नहीं गया है, लेकिन मेरे को लगता है भाई सस्ता ही आइटम मिलेगा, डायमंड वगैरह मिलेगा नहीं। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट चीज के ऊपर जो नीचे लिखा हुआ है भाई, speaking of unique stories, the secret library that I found and now officially live in is filled with them. मतलब भाई पता नहीं <laughs> क्या अपने को भाई डेजर्ट के नीचे भाई कुछ लाइब्रेरी टाइप का देखने को मिलेगा, मतलब जितना भी डेजर्ट के स्ट्रक्चर है लाइक डेजर्ट टेम्पल या फिर विलेजेस के नीचे कोई छुपा हुआ लाइब्रेरी टाइप का कुछ देखने को मिलेगा भाई। अगर ऐसा हुआ ना भाई बहुत मजा आने वाला है। But it also contain an where I spawn. Very interesting <laughs> भाई साहब। मतलब इसमें बताया जा रहा है कि लाइब्रेरी के अंदर मेरे को एक जर्नल मिलता है, उसके अंदर मेरे को कुछ नंबर मिलता है, और क्या वो कुछ सीक्रेट नंबर है या फिर कोई सीड है, मैं उसको गेम में डालूंगा <laughs> और फिर देखते कहाँ मैं स्पॉन होता हूँ। ये चीज भाई जोक के लिए लिखा है या फिर ये कुछ फीचर है <laughs> ये मेरे को पता नहीं है, लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये कुछ सीक्रेट फीचर है जो आने वाला है और सीड वगैरह को लेके कुछ हो सकता है अपडेट, अभी देखना पड़ेगा भाई, उतना तो पता है नहीं। और कुछ इधर ही खत्म नहीं होता है, अगर आर्टिकल के ऊपर हम लोग देखेंगे तो इधर भाई साफ साफ लिखा हुआ है, ये तो बस शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। मतलब भाई और भी फीचर है 1.20 के जो अभी माइनक्राफ्ट रिवील करने वाला है धीरे धीरे, तो आंखें जमा के रखना पड़ेगा माइनक्राफ्ट के ऊपर। देखो कुछ स्नैपशॉट पहले ही भाई जो अपना आर्मर ट्रिमिंग वाला फीचर है वो ऐड हुआ था, काफी बढ़िया है, और अभी ये सब आर्कियोलॉजी वगैरह भी ऐड होने वाला है। तो माइनक्राफ्ट 1.20 में सोच रहा था थोड़ा सा हल्का जाने वाला है, लेकिन नहीं भाई नहीं, हल्का बिल्कुल नहीं जाएगा, बहुत तगड़ा जाने वाला है। तो भाई देखते भाई क्या क्या और नया चीजें अपने को देखने को मिलता है। तो चलो भाई आज का वीडियो इधर ही खत्म करते हैं। ये था कुछ भाई इंफॉर्मेशन माइनक्राफ्ट के नया अपडेट को लेके। आ, तो बस भाई आज का वीडियो इधर ही खत्म करते हैं, मैं मिलता हूं तुम लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। माइनक्राफ्ट के अदर्स 1.20 वाला फीचर्स जानने के लिए लेफ्ट वाले वीडियो को क्लिक करो, सर्वाइवल सीरीज देखना है तो राइट वाले वीडियो को क्लिक करो।